कि नमस्कार दोस्तों हम आपके लिए लाएं सनावत से गेज कन्वर्शेशन कारे का वर्तमानी स्टेटस यहां पर आप देख रहे हैं जनावत से पूरी तरह से उखड़ चुका है तथा पुरानी बिल्डिंग तथा पुराना फ्रेटपार्म भी तोड़ कर ट्रेक के लिए लेवलिंग का कारी किया जा रहा है इस वक्त और यह आप देख रहे हैं रेलवे क्रासिंग जो है जनावत का वहां से निमाड खेड़ी की तरफ जो मिटर गेज लाइन जाती थी वो पूरी तरह से उखड़ चुकी है यहां पर भी ट्रेक के पास में बाउंडरी वाल का निर्मान किया जा रहा है तथा ट्रेक के लिए लेवलिंग के लिए यहां पर कारे हो रहा है प्लेटफार्म पर बिल्डिंग तो तयार हो चुकी है पूरी तरह से शेट का लगाने का कार्य यहाँ पर गड़्टे किये जा रहे हैं शेट लगाने के लिए तथा प्लेटफार्म आधा जो बन चुका है और आधा और बनने के लिए यहाँ पर खुदाई हो चुकी है एक डेड़ महीना गुजरने के बाद में भी रेलवे द्वारा यहाँ पर उतनी तेज गेती से कार्य नहीं करवाया जा सका है जितना की उम्मीद थी रेलवे द्वारा मार्च 2020 में खंड़वा से सनावद के भी स्ट्रेन चलाने की जो समय सीमा तैकी है वह सनावद में जिस गती से कार्य चल रहा है उसको देखकर कहा जा सकता है कि उस डेड़ लाइन तक तो शायद यह कार्य पूरा हो पाएगा यहाँ पर अभी आप देख रहे हैं यहाँ पर पूरी तरह से लेविलिंग का कार्य अभी पूरा नहीं हुआ है जो जिस पर ट्रेक बिच्छाया जाना है तीन लाइने बिच्छाय जानी है अभी मिट्टी डाली जा रही है तथा फिर इसे समतल किया जाएगा कि अच्छी हाइड दी गई है यहाँ पर प्रेट फार्म को कि मित्रों अगली वीडियो में हम आपको इस गेज कनवर्जन के आगे के भाग के बारे में बताएंगे जिसमें आपको काफी रोचक वीडियो मिलने वाला है अगला इसलिए अगला वीडियो देखना ना भूले दोस्तों इस वक्त हम गुजर रहे हैं कुराने मीटर ग्रेश ट्रेक के समाना अंतर इंदोर इच्छापूर हाइवे से निहां से मौंकारेश वर इस्टेशन की और जा रहे हैं वर्तमान में यहाँ पर सनावत की और जो रेलवे लाइन है वो पिछी हुई है क्योंकि यहाँ पर से से तीन मीटर गेश ट्रेनों का संचालन महू के लिए किया जा रहा है वर्तमान में इस इस्टेशन पर अभी गेश कनवर्शेशन से संबंदित कोई भी प्रगति देखने को नहीं मिल पाई है हमें तथा ऐसा सुना था कि इस इस्टेशन से सनावत की और तक्रीबन डेड़ किलुमीटर आगे नया उंकारेश्वर इस्टेशन बनाए जाने की योजना है उसके बारे में भी हम आपको अगले वीडियो में जानकारी उपलब्द कराने की कोशिश करेंगे तब तक आप से उम्मीद है कि आप हमारे साथ में जुड़े रहेंगे धन्यवाद आपका